हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल Drishya's Online Gurukul में। जैसा कि हमने आप सभी को बोला था कि हम UPTET का प्रहार बैच बहुत ही जल्दी लॉन्च करेंगे, तो आप देख सकते हैं हमने UPTET का प्रहार बैच को लॉन्च कर दिया है, जिसका मुख्य उद्देश्य है अब की बार UPTET पर सीधा प्रहार करना। तो आपको वीडियो स्टार्ट करने से पहले बोलना चाहेंगे कि आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा ज्वाइन कीजिए, क्योंकि देखिए जैसे कि ये UPTET प्रहार बैच लॉन्च हुआ है, इसमें हम जो भी कराएंगे आपको इससे रिलेटेड आपको पीडीएफ्स भी चाहिए होंगी, आपको सारे नोट्स और क्वेश्चंस भी चाहिए होंगे, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन भी होती हैं, तो वो हम आपको टेलीग्राम चैनल पर पोस्ट करते जाएंगे। अगर आप अभी भी जाकर ज्वाइन करेंगे टेलीग्राम चैनल को तो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल रहेगा, क्योंकि हम वहाँ पर ऑलरेडी ही बहुत सारे स्टडी मटेरियल पोस्ट कर रहे हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा ज्वाइन कीजिए टेलीग्राम चैनल को। तो ये हमारा प्रहार बैच है। अगर आपने इसका फर्स्ट वीडियो नहीं देखा है तो हमारी UPTET 2023 EVS के नाम पर से चैनल पर प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहाँ पर जाकर देखिए। तो पहले हमने क्या कवर किया था, Water यूनिट को कवर कर रहे हैं हम। Water क्या है, UPTET EVS का सिलेबस की आउटलाइन है, आपको पहले भी हमने बता दिया था सिलेबस बताते समय, और Water से रिलेटेड क्वेश्चंस आपको पूछे जाते रहे हैं प्रीवियस ईयर्स में UPTET के एग्जाम्स में। ठीक है, तो UPTET के एग्जाम में जो EVS आएगा वो 30 मार्क्स का होगा, और UPTET के एग्जाम में कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है, जैसा आप सब जानते होंगे। ठीक है, तो हमने पहले जब UPTET की 2023 का ये जो प्रहार बैच है इसका फर्स्ट जब वीडियो पोस्ट किया है आपको, तो उसमें हमने Water यूनिट के महत्वपूर्ण पॉइंट्स और तथ्य आपको उसमें कवर कराए थे। हमने बोला था कि हम अब आपके लिए Questions की सीरीज लेकर आएंगे, तो हम इसमें आपको महत्वपूर्ण पॉइंट्स के साथ साथ Questions की सीरीज लेकर आ गए, क्योंकि कोई भी यूनिट एक दिन में एक वीडियो में ख़त्म नहीं कराई जा सकती है, क्योंकि वीडियोस बहुत लंबे हो जाते हैं। तो पहले हम हर एक चैप्टर का, UPTET का कोई भी सिलेबस हो, कोई भी Topic हो, कोई भी आपका पार्ट हो, चाहे मैथ हो चाहे हिंदी हो, हम क्या करेंगे पहले उसको आपको समझाएंगे अच्छे तरीके से और उसमें बहुत सारे महत्वपूर्ण पॉइंट्स कवर करेंगे, फिर आपको क्वेश्चन सीरीज कराएंगे, जैसा कि अभी हम Water यूनिट के साथ कर रहे हैं, जिससे आपकी हर एक चीज़ कवर हो जाएगी और बाकी जो भी स्टडी मटेरियल रहेगा या कुछ एक आधी क्वेश्चन छूट जाएगा वो आपको टेलीग्राम चैनल पर मिलेगा। तो आप हमारे साथ बने रहिए। देखते हैं इस वीडियो में हम क्या करने जा रहे हैं। Water यूनिट के बहुत सारे फैक्ट्स, महत्वपूर्ण तथ्य जो कि एग्जाम में आए हैं पहले और अब आ सकते हैं, वो हम फर्स्ट वीडियो में इससे पहले बता चुके हैं। आप जाकर वहाँ पर देखिए। बताना हमारा इसलिए काम है क्योंकि अगर आप नए हैं तो आपको कुछ समझ थोड़ा नहीं आए, तो हम आपको इसीलिए ये बातें बता रहे हैं। बाकी जो बच्चे पहले से जुड़े हुए हैं उनको तो पता ही होगा ये बातें। तो स-, आपको एक बात और बोलना चाहेंगे, अगर आपका कोई सजेशन होता है किसी चीज़ से रिलेटेड तो वो भी आप हमें बताइए कि हमें आपके लिए और क्या कराना चाहिए। बाकी हम किस तरीके से कर रहे हैं, टॉपिक उठा रहे हैं, उसको पूरा एक नोट्स, महत्वपूर्ण तथ्य, सारी चीज़ें बताएंगे। फिर आपको क्वेश्चंस, पॉइंट्स कवर कराते जाएंगे जब तक कि हमें लगेगा कि ये पूरे नहीं हुए हैं एग्जाम के अकॉर्डिंग। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। क्या है, सबसे पहले हमारे बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण पॉइंट हैं, सारे जो पॉइंट्स हैं उनको ध्यान से सुनिएगा, एकदम ध्यान से। जल में घुलनशील विटामिन जो होते हैं, विटामिन बी और विटामिन सी हैं, और बाकी विटामिन वसा में घुलनशील होते हैं। तो आपको ये चीज़ देखनी है कि कौन से बाकी जो विटामिन हैं वो वसा में घुलनशील होते हैं, आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। और आपको एक बात बता दूं पहले ही, जो भी हम आपको बोलते हैं कि ये चीज़ आपको देखनी है और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है, आप कमेंट भले ही ना करें बट आप उस चीज़ को ज़रूर जाके पढ़ लें, क्योंकि वो चीज़ें आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है एग्जाम के हिसाब से। इसीलिए हम आपको बोलते हैं कि कुछ कुछ चीज़ें आप भी अपने हिसाब से पढ़ते जाइए। ऐसा नहीं है हम नहीं कराएंगे, हम कराएंगे, पर आपको भी पढ़ाई में एकदम लग जाना है, कोई भी चीज़ नहीं छोड़, क्योंकि आपकी मेहनत ही आपको सफलता प्रदान करेगी। ठीक है, आगे देखते हैं मृत सागर। मृत सागर के बारे में पढ़ते हैं। मृत सागर क्या है? मृत सागर दुनिया का सबसे नमकीन सागर है। इसमें इतना नमकीन पानी है कि आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अगर हम एक लीटर पानी में 300 ग्राम नमक मिला दें तो उसी अनुपात का पानी इस मृत सागर के अंदर है। ठीक है, आगे देखते हैं क्या है। मृत सागर में हम तैर सकते हैं जैसे आराम से लेट रहे हों। मृत सागर आपको जॉर्डन, इजराइल और फिलिस्तीन के बीच में मिल जाएगा। ठीक है, आगे देखते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट्स हैं ये सारे के सारे, आपके एग्जाम को ध्यान में रखकर उसके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को एनालाइज करके आपके लिए बनाए गए हैं कि कोई चीज़ आपसे रहे ना, आप सब कुछ अच्छे से करें। आपको बोलना चाहेंगे अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है या हमारे वीडियोस के कंटेंट बेनिफिशियल लगते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, वीडियोज़ अच्छे लगे तो लाइक ज़रूर करें। ठीक है, आगे देखते हैं। जल में विशेष धातुओं के मिल जाने से भी कई बीमारियां होती हैं, जैसे जल में पारे के घुलने से मीन माता रोग तथा कैडमियम के घुलने से इटाई इटाई रोग हो जाता है। ठीक है, आगे देखते हैं कुछ क्वेश्चंस हैं यहाँ पर। इन क्वेश्चंस के बाद भी बहुत सारे महत्वपूर्ण वन लाइनर क्वेश्चंस हैं इस वीडियो के अंदर। मतलब ये वीडियो एक तरीके से UPTET पर सीधा प्रहार करने की तैयारी है आपकी। ठीक है, देखते हैं क्या क्या है और जो भी बताते जाएंगे प्लीज़ आप पढ़िएगा ज़रूर, जो भी हम आपको बोलते हैं कि आपको ये खुद से पढ़ना है। ठीक है, लवणीय जल पारिस्थितिक पारिस्थितिक तंत्र का उदाहरण क्या है? तो लवणीय जल जो होता है, जो प्रा, जो पारिस्थितिक तंत्र है लवणीय जल का, उसका उदाहरण क्या है? नदी, प्रवाल भित्ति, बांध, तालाब।
क्या है? प्रवाल भित्ति है जो लवणीय जल पारिस्थितिक तंत्र का उदाहरण है। तो आपको एक काम करना है, प्रवाल भित्ति के बारे में जाकर पढ़ना है, थोड़ा सा ही है, क्या होता है अगर आप चाहें तो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। आगे देखते हैं, स्वच्छ जल पारिस्थितिक तंत्र का उदाहरण क्या है? तो बताना है स्वच्छ जल पारिस्थितिक तंत्र का उदाहरण क्या है। इसके अकॉर्डिंग समुद्र तट, खाड़ी, एस्चुरी या तालाब। तो आपको पता होगा हमने पहले ही पढ़ा दिया है, तालाब है। स्वच्छ जल पारिस्थितिक तंत्र का उदाहरण तालाब है। अब आपको एस्चुरी, खाड़ी, समुद्र तट ये सब तो आप जानते हैं, बट एस्चुरी के बारे में आपको बताना होगा। अगर आपको पता है तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, अगर नहीं पता है तो जल्दी से पढ़ के बताइए क्या होता है, ठीक है। तो इस बार प्रहार करके आइए यूपी टेट पर सीधा और पढ़ते रहिए अच्छे से बिल्कुल। जैव भार का उल्टा पिरामिड किस पारिस्थितिक तंत्र की विशेषता है? तो आप इसको समझिएगा, अभी बताते हैं। वर्षावन, सॉरी वर्षावन, महासागर, मरुस्थल या डेल्टा। तो इसका आंसर होगा बी, महासागर। तो जैव भार का उल्टा पिरामिड, आपने पिरामिड देखा होगा इस तरीके से होता है और एक इस तरीके से होता है। तो हमारा पोषक स्तर का पिरामिड जो होता है वो कुछ इस तरीके से होता है, जिसमें प्राथमिक उपभोक्ता, द्वितीयक उपभोक्ता, इस तरीके से आपने पढ़े होंगे, वो अभी आगे पढ़ाएंगे, बस आपको यहाँ पर बता रहे हैं थोड़ा सा। तो जैव भार का उल्टा पिरामिड इस तरीके से होता है। इसमें देखिए जो इसमें जैव भार की बात की गई है, तो जैव भार जो होता है महासागर का जो उल्टा पिरामिड बनता है, मतलब जीव जो होते हैं जैसे जैसे कि इसमें नीचे जाता है, ऊपर से नीचे की तरफ जाता जाता है, तो यहाँ पे अगर देखा जाए इधर से देखें तो जैव भार कम होता जाता है, या फिर अगर देखें ऊपर जाते हैं तो जैव भार ज़्यादा होता जाता है। इसीलिए ये उल्टा पिरामिड इस तरीके से, मतलब जैव भार का उल्टा पिरामिड महासागर का बनता है, क्योंकि इसमें जो सबसे ऊपर जो होते हैं, मतलब सबसे ऊपर आप बताइए ये होगा, ये उल्टा बना है तो कोई बात नहीं, पर सबसे ऊपर ये होगा तो यहाँ पर जैव भार सबसे ज़्यादा होगा, संख्या कम होती है पर जैव भार उससे सबसे ज़्यादा होगा। फिर यहाँ इधर का जैव भार कम होगा, फिर उससे कम होगा, फिर उससे कम होगा, फिर उससे कम होगा। तो ये जैव भार पर आधारित है, जो उसमें जीव रहते हैं उनके भार के अकॉर्डिंग पिरामिड की बात की गई है। तो जैव भार का जो पिरामिड उल्टा बनता है वो महासागर में बनता है। आगे देखते हैं, जब किसी बोतल में पानी भरा जाता है और उसे जमने दिया जाता है तो बोतल टूट जाती है, क्योंकि पानी क्या होता है, जमने पर फैलता है, बोतल हिमांक पर सिकुड़ती है, बोतल के बाहर का तापक्रम अंदर से ज़्यादा होता है, या पानी गर्म होने पर फैलता है, तो पानी जमने पर फैलता है, यानी कि पानी का आयतन बढ़ जाता है। इसीलिए क्या होता है, हमारी जो बोतल है या बोतल है वो टूट जाती है। आगे देखते हैं क्या क्वेश्चन है।
मृत सागर में प्रति लीटर पानी में घुलने वाले नमक की मात्रा कितनी है? 300 ग्राम, 400 ग्राम, 200 ग्राम, 500 ग्राम। अभी आपको ऊपर पढ़ाया है, 300 ग्राम है। ठीक है, आगे देखते हैं क्या है। नेक्स्ट, जल में लवण मिलाने पर क्या होता है? क्वथनांक में वृद्धि होती है, क्वथनांक में कमी आ जाती है, क्वथनांक पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है या हिमांक में वृद्धि हो जाती है। तो जल में अगर हम लवण मिलाते हैं तो क्वथनांक में वृद्धि हो जाती है। इसका आंसर ये है। और सारे आंसर्स आप भी मन मन में देते जाइए। अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए दोस्तों के साथ। सबसे अधिक लवणीय सागर है कौन सा है? आप देखते ही बता देंगे अभी, वो पढ़ने की भी जरूरत नहीं है, मृत सागर है। ठीक है, आगे देखते हैं क्या है क्वेश्चन। नागार्जुन सागर परियोजना किस राज्य में है? तो बताइए किस राज्य में? गुजरात, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा या फिर महाराष्ट्र। तो नागार्जुन सागर परियोजना आपकी आंध्र प्रदेश में है। आगे देखते हैं, देखते हैं क्या है। स्वीडन के विशेषज्ञ फाल्क मार्क के अनुसार जल की कमी कब होती है? तो ऑप्शंस देख लेते हैं क्या क्या है। जब व्यक्ति को प्रतिवर्ष 1000 से 1600 घन मीटर के बीच जल उपलब्ध होता है, जब व्यक्ति को प्रतिवर्ष 800 से 1500 घन मीटर के बीच जल उपलब्ध होता है, जब व्यक्ति को 1100 से 1600 घन मीटर के बीच जल उपलब्ध होता है, या फिर वन व टू दोनों ही ऑप्शन। तो इसमें इसका आंसर आपको बता देते हैं क्या है। जब व्यक्ति सॉरी जब व्यक्ति को प्रतिवर्ष 1000 से 1600 घन मीटर के बीच जल उपलब्ध होता है तो जल की कमी होती है इन विशेषज्ञ के अनुसार। ठीक है, आगे देखते हैं क्या क्वेश्चन है। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चंस हैं ये सब, ध्यान से करना है आपको और एग्जाम में आपको सीधा प्रहार करके ही आना है। ठीक है, एक मिनट। हाँ, वर्तमान समय में भारत में कुल विद्युत का लगभग कितना प्रतिशत भाग जल विद्युत से प्राप्त होता है? पंद्रह परसेंट, सत्रह परसेंट, इक्कीस परसेंट या बाईस परसेंट? तो इसका आंसर है ट्वेंटी टू परसेंट। ठीक है, आगे देखते हैं। निम्न में से किसने बांधों को आधुनिक भारत का मंदिर कहा है? महात्मा गांधी, सरदार सरदार वल्लभ भाई पटेल जी, जवाहरलाल नेहरू, एपीजे अब्दुल कलाम। जवाहरलाल नेहरू जिन्होंने आधुनिक भारत का मंदिर कहा है बांधों को। ठीक है, आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। भारत के किस राज्य में हर घर में छत वर्षा जल संग्रहण जल संग्रहण ढांचा का बनाना आवश्यक कर दिया गया है? ऑप्शन देखते हैं क्या क्या ऑप्शंस दिए गए हैं। तमिलनाडु, मेघालय, असम, गुजरात। तो इसका आंसर क्या होगा? तमिलनाडु में ये चीज क्या कर दी गई है? आवश्यक कर दी गई है, मैंडेटरी कर दी गई है। ठीक है, आगे देखते हैं क्या क्वेश्चन है।
कृष्णा नदी जल विवाद किन राज्यों के बीच में है? आपको बताना है कि कृष्णा नदी जो जल विवाद है वो किन राज्यों के बीच में है? महाराष्ट्र, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश या फिर महाराष्ट्र, कर्नाटका, केरल, आंध्र प्रदेश। तो इसका आंसर आपको बता देते हैं, महाराष्ट्र, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश के बीच में है कृष्णा नदी जल विवाद। ठीक है, आगे देखते हैं, बाहरी जल प्राप्त किया जाता है, ये क्वेश्चन है। अधिक समय तक जल के वैद्युत अपघटन से, जल में भारी लवण घोलकर, जल के आसवन से या फिर जल से सीए तथा एमजी की अशुद्धि पृथक करके। ठीक है, तो देखते हैं क्या है इसका आंसर। अधिक समय तक जल के वैद्युत अपघटन से इसका आंसर है भारी जल प्राप्त किया जाता है। आगे देखते हैं क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन। सरदार सरोवर बांध किस नदी पर बना हुआ है? तो सरदार सरोवर बांध किस नदी पर बना हुआ है? आपने भी पहले पढ़ा होगा, नर्मदा नदी, रावी, ताप्ती, कृष्णा। किस पे? नर्मदा नदी पर बना हुआ है। ठीक है, आगे देखते हैं। अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, टेलीग्राम चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा ज्वाइन कीजिए। और इस बार UPTET पर सीधा प्रहार करके आइए, क्योंकि ये प्रहार बैच है और UPTET पर सीधा प्रहार आपको करना है। पर आपको बता दें, पढ़ना जरूरी है, पढ़ते रहिए। कोई भी कंफ्यूजन है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। ठीक है, कोई भी कंफ्यूजन मन में रख के पढ़ाई नहीं करना है। देखिए आगे बहुत ही महत्वपूर्ण वन लाइनर्स क्वेश्चंस हैं जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण हैं। ध्यान से देखिए, जब आप पढ़ेंगे तो आपको खुद भी पता चलेगा कि ये क्वेश्चंस जो हैं बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं। पृथ्वी पर विद्यमान जल मंडल में यानी कि हाइड्रोस्फीयर में समुद्री जल होता है, कितना होता है वो? लगभग 97% भाग। ठीक है, समुद्री जल में सर्वाधिक व्याप्त लवण है, कौन सा है? सोडियम क्लोराइड है, आपको पता था ये चीज़। अब देखिए ये बहुत महत्वपूर्ण है, यहाँ पर हम आपको बताने जा रहे हैं। स्थिर जल के आवास लेंटिक आवास के अंतर्गत आते हैं। इनके उदाहरण हैं आर्द्रभूमि, तालाब, झील व जलाशय। बहते जल के आवास लोटिक आवास कहे जाते हैं, जैसे कि नदी। तो जैसे क्वेश्चन पढ़ा है, लेंटिक और लोटिक क्या होते हैं? जो स्थिर जल के जो भी बॉडीज होती हैं, जो भी आवास होते हैं, या कह सकते हैं जो तालाब, झील, आर्द्रभूमि, जलाशय, ये सब क्या होते हैं? स्थिर स्थिर जल बॉडीज होती हैं, वाटर बॉडीज होती हैं ये, तो इनको हम क्या कहते हैं? लेंटिक आवास बोलते हैं। और जो अस्थिर जल की जो भी वाटर बॉडीज होती हैं, जैसे कि नदी है, तो उनको लोटिक आवास बोला जाता है। ठीक है।
रामसर सम्मेलन संरक्षण से संबंधित था, तो नम भूमि या फिर आर्द्र भूमि के संरक्षण से संबंधित था रामसर सम्मेलन। ठीक है, रामसर सम्मेलन कहाँ पर हुआ था वो आपको देखकर पढ़ना है, आगे हम बताएंगे जरूर, बट आप अभी जाकर पढ़िए और बताइए। ठीक है, मैनचेस्टर विश्वविद्यालय के वैज्ञानिकों ने हाल में भू अभियंत्रण द्वारा पैसिफिक महासागर के ऊपर चमकीले बादल उत्पन्न कर ग्लोबल वार्मिंग बढ़ने पर रोक लगाने का सुझाव दिया है। इसकी पूर्ति के लिए वातावरण में क्या छिड़का जाता है? समुद्री जल छिड़का जाता है। ठीक है, आगे देखते हैं। भूमिगत जल दोहन के कारण संसार का कौन सा शहर सॉरी कौन सा शहर सर्वाधिक प्रभावित हुआ है? तो इसका आंसर क्या है? ब्रुकलिन यूएसए का जो शहर है वो बहुत ज़्यादा प्रभावित हुआ है। किस नदी को बिहार के शोक की उपमा दी गई है? कोसी नदी को। ठीक है, आगे देखते हैं। पश्चिम बंगाल का शोक किस नदी को कहा जाता है? दामोदर नदी को कहा जाता है। ठीक है, शांत घाटी कहाँ पर स्थित है? केरल में स्थित है। ठीक है, वेटलैंड दिवस कब मनाया जाता है? दो फरवरी को। बिल्कुल ध्यान से पढ़ते जाइए, करते जाइए, अपने टारगेट को आपको अचीव करना है, यूपी टेट पर सीधा प्रहार करना है। और अगर आपका सी टेट का एग्जाम नहीं निकला है उसके बाद आपको सी टेट का एग्जाम भी निकालना है, क्योंकि सी टेट का एग्जाम निकालने से आप बहुत सारे जो एग्जाम फॉर्म होते हैं अदर स्टेट्स के वो भी आप फिल कर सकते हैं। ठीक है, भारत में किस राज्य में सबसे बड़ी अंतर्देशीय लवणीय आर्द्र भूमि है? तो भारत के गुजरात राज्य में सबसे बड़ी लवणीय आर्द्र भूमि है। ठीक है, तो ये था हमारा वीडियो जिसमें हमने आपके साथ शेयर किया, बहुत ही महत्वपूर्ण फैक्ट्स भी शेयर किए, क्वेश्चंस भी शेयर किए, वन लाइनर भी शेयर किए, जो कि हंड्रेड परसेंट एग्जाम में आने की संभावना है पिछले वर्षों को एग्जाम के जो क्वेश्चंस हैं उनको देखते हुए। तो आपको जो ये हमारा वीडियो है कैसा लगा है आप हमें कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं, या जो भी हमने आपको पढ़ने के लिए बोला है वो चीज़ें भी आप कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं और अपने सजेशंस दे सकते हैं। अगर आपको लगता है कि ये चीज़ भी हमें आपके लिए करनी चाहिए तो हम ज़रूर करेंगे। बाकी हमने आपको बता ही दिया कि हम किस तरीके से कवर करने वाले हैं इस प्रहार बैच में सारी चीज़ें। तो हम फिर आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नए अध्याय के साथ। आपको बोलना चाहेंगे कि जो ये हमारे वीडियोज़ हैं अगर आपको अच्छे लगे या फिर ये हमारा वीडियो आपको काम का लगा है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोज़ को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अपना UPTET का एग्ज़ाम इसी बार क्लियर करके आइए और हमारे साथ बने रहिए, क्योंकि हम UPTET ही नहीं, सी टेट जितने भी एग्ज़ाम्स होते हैं सबकी तैयारी आपको वन बाय वन बिल्कुल अच्छे ऑर्गेनाइज तरीके से कराएंगे। आपके जो ये शिक्षक बनने की जर्नी है इसको आसान बनाएंगे और आपको भी एक बहुत अच्छा शिक्षक बनना होगा, क्योंकि शिक्षक जो होता है एक समाज का आईना होता है, क्योंकि शिक्षक के कंधों पर ही एक अच्छे समाज बनाने की जिम्मेदारी होती है। और हमें पूरा विश्वास है जब आप जैसे व्यक्तित्व के लोग शिक्षक बनेंगे तो निश्चित ही हमारे जो देश का भविष्य है वो इतना ज़्यादा मजबूत होगा कि कोई उसको हिला नहीं सकेगा। बच्चे बहुत अच्छे बनकर निकलेंगे। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप खूब पढ़िए, एक दूसरे की हेल्प करते रहिए और अपने टारगेट को अचीव करिए। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।